Order order. Newslaundry के पॉडकास्ट रिपोर्टर्स विदाउट ऑर्डर्स में आपका स्वागत है। मैं हूँ Basant Kumar और आज इस पॉडकास्ट में बातचीत करने के लिए मौजूद हैं भोपाल से कासिफ और रांची से Anand Dutta. आप दोनों का स्वागत है।
धन्यवाद वसंत।
Anand Dutta, पिछले पिछले से पिछले सप्ताह हम लोगों ने बात की थी एक दूसरी स्टोरी पे, लेकिन उसके बाद आपकी एक स्टोरी आई है जिसमें जो ISRO के लिए लॉन्च पैड बनाने वाले कर्मचारी हैं उनको 18 महीने से सैलरी नहीं मिली। ये खबर थी, उस पर इन्होंने ग्राउंड रिपोर्ट की, लेकिन PIB ने इसको misleading बता दिया इस हेडलाइन को, तो हम उस पर बातचीत करेंगे कि आखिर क्या हुआ और ख़बर में क्या है। वहीं आप सब जानते हैं कि MP में चुनाव है और काशिफ वहाँ से लगातार ग्राउंड रिपोर्ट्स करते हैं, तो उन्होंने एक लेख लिखा है कि MP में गुजरात के तर्ज पर रेवड़ियाँ बांटी जा रही है और ये रोज़ हम देख रहे हैं खबरों में कि ऐसा आ, ऐसी खबरें आ रही है। काशिफ, मैं कल अखबार पढ़ रहा था, दैनिक भास्कर दिल्ली का एडिशन, उसमें MP का एक छोटा सा हिस्सा आता है, एक पेज का आधा आधा हिस्सा, उसमें MP से चार पांच खबरें थी, जिसमें दो जो खबर थी वो थी Madhya Pradesh लाडली बहना को 1250 की जगह 1500 देने की तैयारी, और हर बार ये 10 तारीख तक ये पैसे आते हैं, लेकिन इस बार बहुत पहले करने की तैयारी चल रही है क्योंकि बहुत मुमकिन है कि आचार संहिता लग जाए 15 तक, तो उससे पहले देंगे, अधिकारियों ने बताया है। उसके नीचे की जो खबर थी वो थी कोटवरों का मानदेय दोगुना, हर साल पाँच सौ रुपये बढ़ेंगे, सिम और वर्दी मिलेगी। और हम सब ने देखा कि आ, किस तरीके से गैस का आ, सावन ख़त्म होने से दो दिन पहले कह रहे हैं कि सावन में सस्ता मिलेगा गैस। आपने भी अपनी स्टोरी में, अपने लेख में कई जिक्र किया है वहाँ पे किस तरीके से रेवड़ी बांटी जा रही है। वैसे मुझे रेवड़ी सबसे थोड़ा ऐतराज़ है कि जनता के पैसे जनता को दिए जाए तो उसको रेवड़ी क्यों बोला जाए, लेकिन MP में क्या चल रहा है? मतलब पंद्रह सोलह साल आपने काम किया, उसके बाद आप कह रहे हैं कि हमने इतनी सारी योजनाएं लाए, लेकिन अचानक से आपको बारह सौ को पंद्रह सौ करना पड़ रहा है, होर्डिंग्स लगाए जा रहे हैं जिस पे लिखा है कि आगे तीन हज़ार कर देंगे। क्या चल रहा है, थोड़ा बताएं।
देखिए, Madhya Pradesh की जो राजनीति है और जो दिल्ली से बैठ करके हम आप देखते हैं उसको थोड़ा सा उसमें फ़र्क है और उसको थोड़ा सा लोकलाइज करके अगर हम देखें तो BJP को जब तक हम लोग देखते और समझते थे वो एक सेंट्रलाइज्ड पार्टी थी और उसी हिसाब से सारे काम होते थे। लेकिन जो बीमारियों के लेकर के पत्रकार या आ, हमेशा क्रिटिक रहते थे कांग्रेस को लेकर के कि गुटबाजी है, अलग अलग कैंपों में बटी हुई है, सबके अपने अपने एजेंडाज हैं, फंडामेंटल आइडियाज हैं, तो ऐसा ही देखने को Madhya Pradesh में बड़े पैमाने पे मिल रहा है। और यहाँ पे बहुत सारे ढेर सारे ग्रुप बने हुए हैं। कांग्रेस भी चार पांच ग्रुप का नाम लेती है, शिवराज महाराज और नाराज भाजपा ऐसे करके, लेकिन और भी अलग अलग ग्रुप्स हैं जो यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो बहुत सारी चीजें जो है वो रिफ्लेक्शन है उन ग्रुप्स के डाइवर ग्रुप्स का। जैसे मैं आपको एग्जांपल के तौर पे दूं कि पिछले जो दो तीन बड़ी सभाएँ हुई हैं प्रधानमंत्री जी की और गृह मंत्री जी की, उसमें कहीं पे भी मुख्यमंत्री जी को प्रमोट नहीं किया जा रहा। चार बार के मुख्यमंत्री को एकदम साइडलाइन है और ज़्यादातर देखा गया कि उन सभाओं में उनका मुँह उतरा रहता है।
हम्म।
मुझे नहीं पता कि क्या वजह होती है, लेकिन ऐसा उतरा होता है कि जैसे हम हम आप जैसे बच्चों को डांटते हैं तो उसके बाद उनका मुँह उतर जाता है। और जितनी भी घोषणाएँ हो रही हैं वो सरकार के स्तर पे हो रही है और इकलौता मुख्यमंत्री ही है जो उसको घोषणा लगातार कर रहे हैं। तो मुझे मैं मैं आपको ले चलता हूँ मई जून के आसपास, जहाँ पे जब कर्नाटका का रिज़ल्ट आया तो मुख्यमंत्री ने अपने वर्किंग कमेटी की मीटिंग थी भाजपा की, वहाँ पे उन्होंने कहा कि कर्नाटका फर्नाटका के रिज़ल्ट से घबराने की ज़रूरत नहीं है, हमारे तरकश में भी बहुत सारे तीर बाकी हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसके बाद से जो स्कीम, क्योंकि उसके बाद क्लियरिटी नहीं थी कि वो सीएम रहेंगे या नहीं रहेंगे, इसीलिए वो स्कीम्स तब तक रुकी हुई थी। और जैसे ही ये क्लैरिटी मिल गई कि हाँ वही चुनाव तक रहेंगे, और कई नेताओं ने जब इस बात को कहा कि हाँ वही हमारे नेता रहेंगे, तो उसके बाद घोषणाओं का दौर शुरू हुआ। और मुख्यतः जो घोषणाएँ हुई मैं उस, मैं आपको बताता हूँ मोटी मोटी से बातें। लाडली बहना योजना जिसके तहत एक हज़ार दिया गया, अब उसको रक्षाबंधन पे बारह सौ पचास किया गया और भाई दूज पे उसको पंद्रह सौ किया जाएगा।
हम्म।
यानी चुनाव के एक हफ्ता पहले लगभग डेढ़ करोड़ वोटर्स के अकाउंट में पंद्रह सौ रुपए जाएँगे।
हम्म।
एक दूसरा, कांग्रेस ने बिजली माफी की बात की थी, सरकार ने उसको ऑप्ट कर लिया और बिजली माफ कर दी कि भाई हम सौ यूनिट तक की बिजली माफ करेंगे, बाकी को हाफ करेंगे, और इस तरह से कि पाँच मेगा हॉर्स पावर वाले को इतना, एक मेगा हॉर्स पावर वाले को इतना, डोमेस्टिक वाले को इतना। एल एलपीजी की बात है तो उसमें जहाँ पे वादा कांग्रेस ने 500 में किया था उसको इन्होंने साढ़े चार सौ कर दिया।
हम्म।
पहले इन्होंने घोषणा की कि हम सिर्फ सावन महीने में साढ़े चार सौ में देंगे, फिर जो भी पब्लिक का रिस्पॉन्स रहा उसके बाद इन्होंने घोषणा कर दी कि हम साढ़े चार सौ में देंगे। उसके बाद किसानों को ही महीने का साल का चार हजार रुपये देते हैं और पीएम पीएम सम्मान का मिला ले तो करीब दस हजार रुपये उस हिसाब से जाते हैं। सीखो कमाओ योजना एक लॉन्च की गई जिसमें कॉलेज पास ग्रेजुएट्स को आठ हजार, नौ हजार और दस हजार रुपये की अप्रेंटिसशिप के तौर पे उनको, कि अगर कंपनी उन बच्चों को अपने यहाँ इंटर्नशिप करवाती है तो सरकार अपनी तरफ से आठ हजार, नौ हजार और दस हजार रुपये देगी। अब वो तीन महीने के लिए होगा, दो महीने के लिए होगा, छह महीने के लिए होगा, इसमें बहुत क्लैरिटी नहीं है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद आइए गेस्ट लेक्चर्स। Madhya Pradesh में पिछले पंद्रह बीस सालों से एक भी प्रोफेसर नियुक्त नहीं किए गए, एक भी किसी कॉलेज में प्रोफेसर्स जो पुराने हैं सो हैं, और बाकी जो हैं वो कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे रखे गए हैं।
अरे।
तो जो कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे हैं उनको गेस्ट लेक्चर्स कहते हैं, और उनकी जो पेमेंट पे स्केल होती है वो पर क्लास के हिसाब से होती है, पंद्रह सौ और दो हजार के आसपास पर क्लास के हिसाब से। तो मुख्यमंत्री, उसकी बहुत लंबे वक्त से मांग थी, मुख्यमंत्री जी ने उसको कह दिया कि हम इनको महीने पचास हजार रुपए देंगे।
दूसरा, गेस्ट टीचर्स जो थे करीब दो लाख के आसपास है, टीचर्स की भी बहाली अभी शुरू की गई है कुछ कुछ स्तर पे, तो उनको कहा गया कि जिनको नौ हज़ार, चौदह हज़ार और नौ हज़ार और के आसपास मिलता था उसको बढ़ा करके जस्ट डबल करेंगे, तो उनको अठारह हज़ार के आसपास देने की मांग है।
हम्म।
ये अलग अलग कैटेगरी पे वेरी करता है। उसके बाद फिर ये घोषणा कर दी कि पहले जो बच्चे 80 परसेंट लाने पे जिनको स्कूटी और लैपटॉप मिलने की बात थी, अब कह दिया गया कि जो जो सिर्फ फर्स्ट डिवीजन लाएगा उसको ही हम आ, उसको भी दोनों कुछ देंगे। उसके अलावा मुख्यमंत्री ने तेरह कम्युनिटीज, छोटी छोटी कम्युनिटीज को पैम्पर करने के लिए उनके इवेंट किए और कहा कि सौ उनकी एक एक सौ करोड़ लगा के उनका महालोक कॉरिडोर बनाएंगे और उस दिन अवकाश भी घोषित किया।
हम्म।
तो ऐसे करके तेरह कम्युनिटीज को पैम्पर किया। इसके अलावा चार तरीकों से Madhya Pradesh सरकार घर बांट रही है और जमीन, चार स्कीम के अंतर्गत।
अच्छा।
पीएम आवास अलग है, उसमें एक सुराज योजना इन्होंने लाई है जिसमें ये कह रहे हैं कि करीब पंद्रह हजार एकड़ जमीन हम लोगों ने जो खाली की है माफियाओं से एक अप्रैल 2020 से अब तक, उन पे हम प्राइवेट डेवलपर्स को बुला करके कॉलोनी डेवलप कर रहे हैं और फिर वो डेवलपर्स बेचेंगे सस्ते दामों में। ये सरकार का प्लान है।
हम्म।
उसके बाद सीएम भूदान योजना लॉन्च की गई और पिछले हफ्ता जो है मुख्यमंत्री लाडली आवास योजना लॉन्च की गई। तो ऐसे करके ये पिछले तीन चार महीनों के ऐसे ये मोटी मोटी मैं घोषणाएं कर रहा हूँ। मुख्यमंत्री हर रोज तीन घोषणाएं करते हैं, ये विधानसभा का रिकॉर्ड बता रहा है, मैं नहीं कह रहा हूँ।
अच्छा।
और पिछले तीन सालों में जो उन्होंने किया है, तो ये पिछले मोटी मोटी जो योजनाएं हैं, तो ऐसे करके एक कोशिश है इनकी कि जो नाराज वोटर्स हैं, चाहे वो स्टूडेंट का ग्रुप हो, चाहे वो वर्किंग क्लास हो, चाहे वो औरतों का ग्रुप हो, उनको एक पैम्पर किया जाए और उनको रोका जाए।
जी जी।
तो ये फिलहाल अब तक सरकार की कोशिश है।
आप देखिए कि Madhya Pradesh सरकार पर लगभग तीन दशमलव तीन दो लाख करोड़ रुपए का कर्जा है।
उसको आप चार कहिए,
चार लाख करोड़ मान लेते हैं क्योंकि अभी हाल ही में उन्होंने कुछ और कर्ज लिए हैं।
कई सारे लिए हैं। हाँ।
उसके बाद ये जो आप योजनाएं बता रहे हैं पिछले चार महीने में, कितने मतलब किस कितना अंदाजन इस पे कितना खर्च होगा? क्योंकि कई रिपोर्ट्स मैंने पढ़ी कि लोगों ने कि अगर आप गैस सस्ता कर रहे हैं या तमाम दूसरे काम कर रहे हैं तो आप पे इतना कर्जा बढ़ेगा। क्या मोटा मोटी इस पे कितना खर्च हुआ होगा, कोई अंदाज़ा?
देखिए, फाइनेंस को लेकर सरकार बहुत क्लियर कट नहीं है।
हाँ।
मैं दो बातें बस इसमें मेंशन करूंगा। पहला कि जून के लास्ट वीक में रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने एक ऑर्डर जारी किया जिसमें इकतालीस विभागों के नाम हैं, ये कहते हुए कि आपको जो जो भी फंड एलोकेट किए गए हैं उसके तहत आप खर्चा नहीं करें, और जो भी खर्चा आप करेंगे वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट के परमिशन के बाद ही करेंगे।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो मान लेते हैं कि अगर हेल्थ डिपार्टमेंट को सौ रुपये मिले कि आप ये बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर पे इनके खर्च करेंगे, फला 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 चीज़ों पे खर्च करेंगे, तो उनको रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने कहा कि ठीक है सौ रुपये मैंने आपको दे दिए, लेकिन अभी आप अपने हिसाब से खर्च नहीं कर सकते हैं, आपको हमसे परमिशन लेनी पड़ेगी।
हम्म। हम्म।
अब इसकी वजह क्या है? तो जो ये जो मेजर घोषणाएं हैं, खास करके मैं एग्जांपल देता हूँ लाडली बहना का। तो लाडली बहना जब सरकार ने घोषित की थी असेंबली में बजट सत्र में, तो उसमें उन्होंने आठ हजार करोड़ का प्रोविजन किया था कि हम बहनों को देंगे, और उस वक्त उनका एस्टिमेट करीब बयालीस लाख औरतें थी जब सरकार ने ये बेसिक ड्रॉ किया था, डिजाइन किया था इस पॉलिसी को। लेकिन जैसे फॉर्म भराने शुरू हुए तो आंकड़ा एक करोड़ छब्बीस लाख चला गया। अब सरकार के पास बजट लिमिटेड है, तो जुलाई में जो सेशन बुलाया गया, मानसून सेशन, उसमें उस बजट सप्लीमेंट्री बजट में अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए और दिए गए।
हम्म। जी जी।
यानी कि इस स्कीम को अब तक दस हजार आठ सौ करोड़ रुपए दिए जा चुके हैं। और जो बेनिफिशरीज का आंकड़ा है वो जस्ट तीन गुना बढ़ गया सरकार के एस्टिमेट के हिसाब से।
हम्म हम्म।
तो अब दिक्कत सरकार के पास ये आ रही है कि भाई जो पैसा आएगा उसी को आप आगे चैनलाइज करेंगे और बाकी डिपार्टमेंट को फंड करते हैं।
हम्म।
लेकिन अभी जो रेवेन्यू जो जो इनके पास अर्निंग आ रही है वो सबको डाइवर्ट किया जा रहा है लाडली बहना में, क्योंकि इस स्कीम को चलाने के लिए अठारह सौ से दो हजार करोड़ रुपए, अठारह अठारह हजार से दो हजार करोड़ के आसपास पैसे रुपए चाहिए, और सरकार ने अभी तक कुल दस हजार आठ सौ करोड़ रुपए इस स्कीम में अप्रूव किए और इसमें बढ़ाया भी जा रहा है, बेनिफिशरीज भी बढ़ाए जा रहे हैं।
हम्म। जी जी। जी।
अभी फिर से एक सरकार ने कहा कि कुंवारी लड़कियों को भी देंगे इक्कीस साल के नीचे ऊपर की।
जी जी।
तो ऐसे करके आंकड़ा डेढ़ करोड़ के आसपास बेनिफिशरीज होंगे इस स्कीम में।
हम्म।
इसको चलाने के लिए करीब बीस हजार करोड़ रुपए चाहिए होंगे और सरकार के पास कुल दस हजार करोड़। तो ऐसे करके आ, सारी दिक्कतें आ रही हैं इनके पास, फाइनेंसेस की बहुत मुश्किलें हैं।
हम्म। जी।
अब ये भी सिर्फ आ, ये ना कहा जाए, ये तो सिर्फ मैंने एक स्कीम की बात की, ऐसी जितनी घोषणाएं हुई हैं सबके सब पे फाइनेंशियल बर्डन तो सरकार पे बढ़ेगा ही बढ़ेगा।
हम्म।
और कांग्रेस भी जो वादे कर रही है वो भी ऐसा नहीं है कि फाइनेंशियली बहुत फिजिबल है।
जी जी।
अब सबसे बड़ा चैलेंज ये होगा कि सरकार जो भी आती है उसके लिए सबसे बड़ा चैलेंज फाइनेंसेस को मैनेज करना होगा।
हम्म। मतलब कर्ज लेके आप लोगों को खुशियां बांट रहे हैं ना?
चार वाक की का जो सिद्धांत था, घी पियो और कर्ज लो और घी पियो, उसको एकदम भलीभूति यहाँ पे चरितार्थ हो रहा है।
घी भी हो। हम्म। आपके लेख का जो हम कहते हैं ना कि उपशीर्षक, तो आप लिख रहे हैं कि भाजपा अपनी कल्याणकारी योजनाओं के प्रति आश्वस्त भले दिख रही हो, लेकिन हर दिन उसके नए वादे को लेकर लोग अब सवाल पूछने लगे हैं। मुझे भी ऐसा लगता है कि आपने सत्रह अठारह साल सालों तक काम किया और उसके बाद आपको रोज मतलब मुख्यमंत्री ऐसे खड़े होते, मुझे वो वीडियो याद है रक्षाबंधन से पहने पहले वाला,
आज अभी इसी क्षण सिंगल क्लिक से तुम्हारे खाते में मैं राखी के लिए ढाई सौ रुपया अभी डालने का काम कर रहा हूं ताकि राखी ठीक से मन सके।
मतलब वो पूरा ड्रामेटिक लग रहा था, ऐसे लग रहा था दिखावापन दिख रहा था। तो आखिर ऐसे अठारह उन्नीस सालों में सरकार ने क्या किया कि उसको इतना ड्रामा करना पड़ रहा है, और लोगों में नाराजगी क्या है जो आप कह रहे हैं, और लोग सवाल क्या पूछ रहे हैं जो आप भी लिख रहे हैं कि आश्वस्त तो है लेकिन लोग अब सवाल पूछने लगे हैं रोजाना उद्घाटनों और घोषणाओं पर।
देखिए, जो कांग्रेस का एलिगेशन है कि मुख्यमंत्री ने अपने 18 साल के कार्यकाल में अब तक तेईस हज़ार घोषणाएँ की हैं।
बाप रे।
और उनका ये कहना है कि इसमें से आधी पूरी नहीं हुई। और जो अभी पिछले तीन साल का आंकड़ा तीन साल का जो आंकड़ा आया है उसका भी लगभग एवरेज अगर हम निकालें तो 800 से 900 घोषणाएँ पर ईयर है। चुनाव के वक्त वो बढ़ जाती है। तो उसमें दो बातें निकल करके आ रही हैं। पहला कि लंबे वक्त से एक मुख्यमंत्री हैं और जो वादे ये लगातार करते चले हैं, क्योंकि he always tries to be people's CM, लेकिन वो हमेशा हो नहीं पाता है।
हम्म।
पॉलिटिक्स अपने हिसाब से काम करती है, पार्टी अपने हिसाब से काम करती है, सरकार अपने हिसाब से काम करती है, फुल है, फुल मतलब पूरा हाथ, छूटा हाथ किसी को नहीं दिया जाता। तो इस वजह से जो इन्होंने कई सारे वादे किए वो पूरे नहीं हुए, तो एक मिसट्रस्ट बहुत तेजी से लोगों का बढ़ा है। दूसरा कि जब से ये चौथा टर्म पे सरकार पलटने के बाद आए हैं, तब से अधिकारी एकदम हाथ से बाहर हो गए। मतलब हर आदमी को ये बहुत अच्छे से अंदाजा है कि they are not going to come back, तो वो खुले हाथ से लूट रहा है।
अच्छा।
मतलब चौदह से मैं यहाँ पे हूँ और चौदह के बाद का जो मैंने वर्किंग देखी अठारह तक, उसके बाद डेढ़ साल कांग्रेस की वर्किंग, उसके बाद की जो तीन साल की वर्किंग है, मतलब आ, मैं उस कहता हूँ पिछले तीन साल में सबसे बुरी हालत है मध्य प्रदेश में भ्रष्टाचार को लेकर के।
अच्छा।
मतलब बिना कमीशन के आपका कोई काम हो ही नहीं सकता है, भले ही एफआईआर क्यों ना हो। अगर एफआईआर भी तभी दर्ज होगी जब धरना प्रदर्शन पे आप बैठेंगे, रोड जाम करेंगे, या तो किसी नेता से फोन कराएँगे, या तो फिर कोई बीजेपी आरएसएस का आदमी आपके साथ हो, तभी आपका काम होगा, वरना नहीं होगा, एडमिशन तक नहीं होगा।
हम्म।
एफआईआर तो दूर की बात है। मैं एक एग्जांपल देता हूं कि लोगों का मिसट्रस्ट क्यों बढ़ रहा है। एक छोटा सा, ग्वालियर में जब अभी बाईपोल था 2020 में नवंबर में, तो करीब 26 सीटों पर चुनाव हुआ और ग्वालियर की जो है, ग्वालियर चंबल की करीब 12 सीटें थीं, 10 से 12 सीटें। उस वक्त सरकार ने तैतीस हजार करोड़ की घोषणाएं कर दी,
तैंतीस हजार करोड़।
अलग अलग जिलों में जा करके कि यहाँ पुल बनाएंगे, यहाँ ये करेंगे, यहाँ लोकार्पण करेंगे। मतलब हर रोज तीन चार बड़े आ, हो रही थी, स्कीम्स बनाई जा रही हैं, पॉलिसीज बनाई जा रही हैं, और वो उसी लोकलाइज सेंटर सेंट्रिस्ट करके, मतलब ग्वालियर चंबल को हम पेरिस बना देंगे, इस टाइप की घोषणाएं खूब की गई।
हम्म।
और जैसे ही चुनाव का रिजल्ट आया और वहां से करीब आठ से नौ सीटें कांग्रेस जीत गई उस क्षेत्र की, तो जो पैसे सरकार ने एलोकेट किए थे और जो स्कीमें बनाई थी उसको विड्रॉ कर लिया गया।
अच्छा।
स्कीमें हैं, लेकिन मान लीजिए पुल बनाने के लिए अप्रूव हुए थे तैतीस करोड़ रुपए, उसमें तीस लाख रुपए करके छोड़ दिया गया, बाकी पैसा विड्रॉ कर लिया गया, वो काम नहीं हुआ। तो जो इस तरह की जो पॉलिटिकल विंडिकेशन वाली जो डेवलपमेंट है, वो एक मिसट्रस्ट क्रिएट किया है उसने सरकार पे। और खास करके जो चुनाव के बाद जो सरकार बदल करके आई है, जो बदलने के बाद 2020 में जो तख्ता पलट के बाद यहाँ पे सरकार आई है, उसमें बहुत सारी चीज़ वेरियस ग्रुप दिख रहे हैं, वेरियस बाइफर्केशन। मुख्यमंत्री जो खुद कभी पिछले अपने तीन कार्यकाल में एक भी शब्द हिंदू मुस्लिम का नहीं इस्तेमाल करते थे वो, और बहुत लीनियंट रहते थे, इफ्तार पार्टी से लेकर के कृष्ण जन्माष्टमी से लेकर के क्रिसमस जयंती तक अपने सीएम हाउस में मनाते थे वो, और हज़ार रुपए प्लेट खिलाते थे लोगों को। आज वो खुलेआम बुलडोजर की बात करते हैं और खुलेआम जाति धर्म को लेकर के वो धर्म को लेकर के टारगेटिंग करते हैं। तो उसके बाद की जो पॉलिटिक्स है बहुत तेजी से बदली है। उनको लगा कि ध्रुवीकरण ही एक रास्ता है जिससे चुनाव में वापस जीता जा सकता है लोगों को। और महिलाओं पे फोकस लगातार सिर्फ मुख्यमंत्री का इसलिए है क्योंकि आ, उन्होंने जो अपनी इमेज पोर्ट्रे की वो एक भाई के तौर पे की, और चूंकि रिलीजन हमेशा से एक बैकबोन रहा है BJP का, तो इन्होंने इसी वुमेन वोटर्स ही इनके शुरू से कोर वोटर रहे हैं।
हम्म हम्म।
भले ही पंडित जी के घर में अगर आप भी जाएं तो वहां पे उनकी धर्म पत्नी ज्यादा रिलीजियस दिखेंगी आपकी, जो पंडिताइन भी कहलाती हैं।
हम्म।
तो जो महिलाएं होती हैं उनका झुकाव रिलीजन की तरफ ज्यादा होता है, चाहे वो किसी धर्म जाति की हो। तो इसीलिए मामा का फेस बनाना, एक भाई का फेस बनाना, और चूंकि बेंट ऑफ जो बेंट है सरकार का वो रिलीजन की तरफ है, तो वो ज्यादा इजीली कनेक्ट होते हैं। और अब तक का जो वोट बैंक रहा है BJP का, वो महिला वोटर्स उनका कोर रहा है, जिसको वो अभी कोशिश कर रहे हैं कि इन स्कीमों के जरिए रोक पाए जो पलायन वोटर्स का हो रहा है या हो सकता है, उसको रोका जाए।
हम्म। हम्म।
और एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट लास्ट ही मैं ये कहूंगा कि एस सी एस टी की पॉपुलेशन और माइनॉरिटी को भी अगर मिला ले तो Madhya Pradesh में 48 परसेंट आते हैं।
हम्म।
एस सी सत्रह परसेंट है, एस टी बाईस परसेंट है और माइनॉरिटी सात से आठ परसेंट के आसपास है। पिछला सर्वे में सिक्स पॉइंट सेवन है। तो ये ये जो है सैंतालीस से अड़तालीस परसेंट के आसपास आते हैं और ये बहुत मार्जिनलाइज्ड क्लास है।
हम्म।
Madhya Pradesh में पांच करोड़ तीस लाख लोगों को सरकार हर साल फ्री राशन देती है आठ करोड़ की आबादी में। तो ऐसे जब जनरेशन, ऐसे जब पॉपुलेशन को आप पैम्पर करेंगे अगर हजार रुपए दे करके, जो कि रोजमर्रा के जिंदगी में बहुत परेशान है, तो आ, उनके लिए जाहिर सी बात है वो एक प्लस पॉइंट है। और सरकार की वही कोशिश है कि गरीबों को और औरतों को अपने तरफ मोड़ करके आ, सरकार बचाई जा सके।
हम्म। आनंद भाई कोई सवाल आपका पूछना है आपको?
अब मेरा सवाल था कि आप कह रहे थे कि जब मोदी जी आते हैं MP में जनसभा करने के लिए तो Shivraj Singh Chouhan का उस वक्त चेहरा काफी उतरा होता है।
तो गॉसिप ही सही, लेकिन चूँकि आप काशिफ भाई जर्नलिस्टों के बीच में घूम रहे होंगे या फिर ब्यूरोक्रेट्स के बीच में या फिर दोनों ही पार्टियों के पॉलिटिकल लीडर्स के बीच में घूम रहे होंगे, तो इस बात को लेकर क्या जो सबसे नजदीकी, सबसे करीबी वाला गॉसिप क्या है, वजह क्या है उसके मुँह लटकने की उनके?
जो अब तक का 18 साल का कार्यकाल इनका रहा है, खास करके मुख्यमंत्री के तौर पे 15 साल का, और वो बहुत आ, मतलब कागजों पे आप जो भी दिखा लें कि इतना परसेंट का ग्रोथ और इतना परसेंट का ग्रोथ, वो ग्रोथ जमीन पे नहीं है। आप कह रहे हैं कि हमारे प्रदेश का ग्रोथ 19 परसेंट है, भाई किसी प्रदेश का ग्रोथ अगर 19 परसेंट होगा तो वो हर महीने पंद्रह हजार और दस हजार करोड़ लोन क्यों लेगा? वो अपने ग्रोथ से ही उसको कवर अप करेगा ना। तो दिक्कत ये है कि जो बातें छापी जा रही हैं किताबों में, ये देखिए मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको, ये इतनी मोटी डायरी मेरे पास दो दिन पहले आई है, ये करीब 30 से 40 पेज की सरकार की सारी घोषणाएँ इसमें हैं अब तक जो वादे किए गए, लेकिन इसका रिफ्लेक्शन जमीन पे नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसका रिफ्लेक्शन जमीन पे नहीं होने की वजह से लोग ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं, बोल रहे हैं यार किसान की कमाई दोगुनी हो गई, लेकिन वो प्रैक्टिकली हुआ नहीं है। तो जो भी को फीडबैक मिल रहा है वो बहुत पॉजिटिव नहीं मिल रहा है। तो जो भी दिल्ली से नेता आ रहे हैं, और जब वो दो तरह की बातें होती हैं कि अंदर की बात ये है, बोलना ये है, तो जब अंदर की बात सुनते हैं तो वो अब उनका रिएक्शन या ऑब्जर्वेशन जो भी हो, तो मुझे लगता है कि उस बात से वो बात उनको अच्छी नहीं लगती और वो बात इतनी पॉजिटिव नहीं होती। तो वो जिस भी बड़े सभाओं में देखे जाते हैं, या 20 अगस्त को एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें रिपोर्ट कार्ड 20 साल का लॉन्च किया गृह मंत्री ने, कहने को 20 साल का रिपोर्ट कार्ड था लेकिन डिटेल सिर्फ 3 साल के थे लास्ट के, और उसको जो है उस दौरान भी काफी इनका चेहरा उतरा हुआ था। तो गॉसिप तो ऐसा कुछ नहीं कह सकते, लेकिन हाँ एक बात जिसका लगातार फियर सब तरफ से है, कार्यकर्ता भी कह रहे हैं, संघ के लोग भी कह रहे हैं, पार्टी के नेता भी कह रहे हैं कि चुनाव हारे या जीते, Shivraj Singh Chouhan is not going to be in the centre of the politics in Madhya Pradesh, no more. तो ये एक बड़ा आ, उनके लिए एक सेटबैक है जिसको वो लगातार बहुत मेहनत करके सारी स्कीमों के जरिए कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जब हार होगी तो इनके सर पे ठीकरा फोड़ा जाएगा कि भाई आपके चलते हारे, पिछली बार भी इन्होंने ही लिया था कि मेरी जिम्मेदारी थी, और जब जीतेंगे भी अगर तो इनके ही सर सेहरा बंधेगा। तो इसीलिए सारी मेहनत इसलिए हो रही है ताकि ये फिर उसको कह सकें कि हाँ हम जीते। तो ये चुप रह करके, काम रह करके, साइड होकर के भी अपना काम लगातार कर रहे हैं और उनको पार्टी से उस तरह का रिस्पांस नहीं मिल रहा है जैसे उनको मिलना चाहिए। तो इस बात की नाराजगी थोड़ी सी है।
एक छोटा सा सवाल है, मैं चाहूँगा संक्षिप्त में इसका जवाब दीजिए कि अभी हाल ही में संघ के जो प्रचारक रहे हैं, उनका एक बड़ा गुट उन लोगों ने मिलकर एक पार्टी बनाई है और आप ही के इलाके में जाके बनाई उन लोगों ने। तो वो क्या है, वो जो BJP का नाराज वोटर है उसको मतलब उसका वोट अपनी तरफ खींचने के लिए कर रहे हैं ताकि BJP को डायरेक्टली नुकसान ना हो, या फिर उसका कुछ इम्पैक्ट है भी जमीन पर?
क्योंकि बिना संघ के परमिशन के इतना बड़ा तो काम नहीं हो सकता है। ये क्या मतलब इसके पीछे की क्या कहानी है?
देखिए, बहुत दो बातें उसमें निकल करके आई हैं। दरअसल ओमकारेश्वर में एक मंदिर बन रहा है आदि शंकराचार्य का, मेंदाता पर्वत पर, जो अभी तीन चार दिन पहले जिसकी ओपनिंग की गई है, 108 फीट का है वो, 100 करोड़ के आसपास।
हम्म हम्म।
तो जब वो बन रहा था तो ये वो ग्रुप है जिन्होंने पार्टी बनाई है अभी, अब है जैन एंड कंपनी। ये इनका कहना है कि संघ से जुड़े थे और 2008 के बाद जब संघ बहुत रेडिकल रूप लेने लगा Madhya Pradesh में, तब ये अलग हो गए, ऐसा इनका कहना है। जो इन्होंने पार्टी जब बनाई उस दौरान इन्होंने घोषणा की थी। और इनका कहना है कि जितना मुगलों ने परेशान नहीं किया हिंदुओं को, उतना ये परेशान कर रहे हैं। और ये मेंदता जो पर्वत था हमारा, बहुत सैक्रेड था, इसको छेड़छाड़ करके यहाँ पे अपने चुनावी फायदे के लिए यहाँ पे ये मूर्ति बना रहे हैं। तो इसको लेकर इन्होंने विरोध किया था, पूरे प्रदेश में कैंपेन चलाए थे, हाई कोर्ट तक गए थे, लेकिन बहुत फर्क नहीं पड़ा। और जब इस बात से ये नाराज भी थे और इन्हीं लोगों ने मिल करके ये पार्टी अब बनाई है। तो इनकी अपनी अपनी दलीलें हैं कि हमने क्यों पार्टी बनाई है, लेकिन जो एक एज ए रिपोर्टर के तौर पे जो मुझे समझ में आता है कि ये कोशिश है एक और कि भाई जो वोटों का बंटवारा है, खास करके जो हिंदू वोटर्स का जो बंटवारा है, उसको रोका जाए। हालांकि इसका जमीन पर कोई रिफ्लेक्शन नहीं है। पिछली बार जो पार्टियां आई थी वो कास्ट बेस्ड पार्टियां आई थी, दलितों की, अपर कास्ट की। आपने सुना होगा कि अपर कास्ट की एक अपनी अलग पार्टी फ्लोट की गई है, अठारह में की गई थी, और दलितों की एक अपनी अजाक्स, सपाक्स, आपने ढेर सारे ऐसे नाम सुने होंगे, और आदिवासियों की ऐसी पार्टी फ्लोट की गई थी। इस बार रिलीजन बेस्ड पार्टी है, एक भगवा पार्टी करके बनाई गई है, एक ये पार्टी बनाई। तो ऐसे करके ये वोटों का बंटवारों को रोकना, हालांकि इसका बहुत असर मुझे नहीं लगता पड़ेगा जमीन पर।
इससे पहले वाला आनंद जी का सवाल था और आप पे उसके उस पर आपका जवाब था प्रधानमंत्री और शिवराज सिंह के बीच जो आप कह रहे हैं कि उनका चेहरा उतर जाता है। कल जो जब हम ये पॉडकास्ट रिकॉर्ड कर रहे हैं आज मंगलवार को, कल जो पच्चीस तारीख की शाम को लिस्ट आया BJP के कैंडिडेट्स का, उसमें जो नाम थे उसको देखने के बाद लग रहा है कि सच में Shivraj Singh Chouhan के लिए चुनाव आसान नहीं है। नरेंद्र सिंह तोमर के साथ साथ दो केंद्रीय मंत्री और हैं, कुल तीन केंद्रीय मंत्री, चार सांसद और कैलाश विजयवर्गीय जो महासचिव थे और तो उन्होंने कहा था।
मेरी लड़ने की इच्छा ही नहीं एक एक परसेंट भी इच्छा नहीं थी। एक माइंडसेट होता है ना लड़ने का। अपने को तो जाना भाषण, अब बड़े नेता हो गए अब अब हाथ हाथ जोड़ने का जाएंगे।
इन तमाम लोगों को चुनाव मैदान में उतारना, तो इससे इसका क्या मतलब है? एक दो चीज़ें मैं समझ रहा हूँ, आप मुझे उसे समझाइए कि पहला कि शिवराज सिंह का ऑप्शन ढूंढा जा रहा है, दूसरा कि भारतीय जनता पार्टी की स्थिति ग्राउंड पे उतनी मजबूत नहीं है क्योंकि इतने बड़े बड़े नेताओं को जो मिनिस्टर हैं केंद्र में उनको उतारा जा रहा है। यही रीजन है, कुछ और है?
देखिए, एक बात तो ये क्लियर है कि पार्टी की हालत ठीक नहीं है और उनके पास जो भी दाव है, जितने भी दाव उनके पास बचे हुए हैं, वो खेल रहे हैं और आगे भी खेलेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म।
लेकिन जहाँ तक रही मुख्यमंत्री की बात और ऑप्शंस की बात, तो BJP एक बहुत विभिन्न तरह की पार्टी है। इनके पास वे ऑप्शन लेके चलते नहीं है, जो जब होता है उनको ऑप्शन ये बना देते हैं। जैसे आप वीडी शर्मा को उठा लें, जो भी प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनको चार साल पहले तक, जब वो 2019 का चुनाव नहीं लड़े थे, उससे एक साल डेढ़ साल पहले तक he is not a well known name. वो छोटे से भोपाल शहर में कुछ मीडिया संस्थाओं के रिपोर्टर्स तक वो लिमिटेड थे या एबीवीपी के लोगों तक, लेकिन सडन से उनको उठा के प्रदेश अध्यक्ष बना दिया गया। वो पहले MP बने, उसके बाद उनको प्रदेश अध्यक्ष बना दिया गया। तो पार्टी ऐसे लोगों को लेकर के हमेशा आगे आती है। तो फेस का बहुत इशू नहीं है BJP के साथ, क्योंकि BJP को वोट करने वाले लोग वो फेस को वोट नहीं करते हैं, वो पार्टी को वोट करते हैं, उनके पॉलिसीज को, उनके आइडियाज को वोट करते हैं। तो फेस तो होगा, वो किसी को भी बना देंगे जब उनको जैसी जरूरत लगेगी। लेकिन फिलहाल चूंकि मुख्यमंत्री इस पोजीशन में नहीं है कि उनको एक फेस के तौर पे पेश किया जाए और बहुत स्ट्रांगली पार्टी उनको सामने रख सके, तो इसीलिए उनको पीछे करके जो बाकी के फेस हैं, जो क्लियर कट जिनकी इमेज अभी भी अच्छी है, उनको सामने लाया जाए।
हम्म।
और एक इम्पॉर्टेंट पहलू और है कि जितने भी बड़े नेताओं के नाम आप देख रहे हैं, चाहे वो सांसद हो चाहे वो केंद्रीय मंत्री हो, तो जब ये बड़े लोग चुनाव लड़ते हैं तो एक मोमेंटम क्रिएट करने की कोशिश होती है, क्योंकि उनके लोग, उनके रिसोर्सेज, वो सारी की सारी चीजें वो उसको अभी झोंकेंगे, क्योंकि उनकी इज्जत दाव की बात किया जाए कि भाई एक पार्लियामेंट जीता हुआ जिसके अंदर में आठ असेंबली आती है एक पार्लियामेंट में, वो एक असेंबली में हार जाए।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह से एक कोशिश है उन लोगों की कि एक मोमेंटम बनाए और चुनाव को सीरियस मोड में ले जाए। मतलब ये ना कि हाँ हार रहे तो हार रहे छोड़ देते हैं।
हम्म।
तो ये सारे ट्रिक्स अपना रहे हैं। जैसे हिमाचल में और कर्नाटका में आप देखेंगे तो पार्टी ने बहुत सारे वेलफेयर की स्कीम्स नहीं घोषणा की और कांग्रेस की घोषणाओं को रेवड़ी कहा, लेकिन मामला पलट गया।
हम्म।
अब वो यहाँ पे उन्होंने घोषणाएं भी कर रहे हैं, पार्टी के बड़े नेताओं को भी उतार रहे हैं, एक्सटेंसिव इलेक्शन कैंपेन भी कर रहे हैं और रिलीजियस बेसिस पे भी बात सनातन धर्म को लेकर के हर जगह प्रधानमंत्री कर रहे हैं।
जी जी।
तो ये एक कोशिश है कि जितने भी पहलू इनके पास ऑप्शंस बचे हैं उसको यूटिलाइज किया जाए और कोशिश की गई जाए कि चुनाव को एक मोमेंटम क्रिएट किया जाए।
हम्म। जी।
और जितने भी आप सीट्स देख रहे हैं अब तक, ये अठहत्तर सीटों पे जो चुनाव की घोषणा हुई है, लगभग जहां तक मेरा एजम्पशन है, मैंने देखा है लगभग पचहत्तर सीटें कांग्रेस जीती हुई है अभी पिछले बार के चुनाव में।
अच्छा।
तो तीन से चार सीटें हैं ऐसी जो जिन पे ये अब तक जीते हैं, और वहां जो जहाँ जीते हैं वहां उन्होंने कैंडिडेट्स भी बदल दिए जो इस बार कैंडिडेट घोषित किए हैं।
जी जी।
जैसे प्रहलाद सिंह पटेल केंद्रीय मंत्री हैं, उनको नरसिंहपुर से टिकट दिया गया है। उनके भाई, छोटे भाई जालम सिंह पटेल वहां से एमएलए थे, उनका टिकट काट के बड़े भाई को दिया गया।
हम्म।
तो ऐसा नहीं कि फेस की कमी है इनके पास, लेकिन इनकी कोशिश है कि जब बड़ा भाई चुनाव लड़ेगा तो वो ज्यादा स्ट्रेंथ से लड़ेगा, वो ज्यादा रिसोर्सेज के साथ लड़ेगा, वो अपना मोमेंटम क्रिएट करेगा।
तो और आसपास की सीटों को इन्फ्लुएंस करेगा।
जी जी।
तो ये एक पार्टी की कोशिश है।
हम काशिफ से आगे जो ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं उन पर बात करेंगे और सबसे इम्पोर्टेंट आप अगर दिल्ली में रहते हैं या शायद दिल्ली के बाहर भी तो आप अगर अखबार उठाएँ तो हर दूसरे दिन Madhya Pradesh का एक पेज का दो पेज का विज्ञापन छप रहा है। खबरों के रूप में ऊपर छोटा सा कोने में इम्पैक्ट फीचर लिख दिया जाता है। उसमें Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री की बड़ी सी तस्वीर होती है, प्रधानमंत्री की तस्वीर होती है और पुरानी जो भी घोषणाएँ उसको खबर, स्टाइल खबर का होता है, लेकिन कोने में इम्पैक्ट फीचर लिखा होता है। तो हम उस पर भी बात करेंगे। विज्ञापनों पे MP सरकार भर भर के विज्ञापन दे रही है, तो हम उस पर भी आगे बात करेंगे। हम Anand Dutta के पास लौटते हैं। आपने बीबीसी के लिए एक रिपोर्ट की है जो ISRO के लिए लॉन्च पैड बनाने वाले कर्मचारी को 18 महीने से सैलरी नहीं मिली। उस पर PIB ने बोला कि misleading है। आखिर मसला क्या है? वो लोग रांची के ही रहने वाले, थोड़ा जो खबर है उसको आ, उसको बताएँ जो भी हमारे देखने सुनने वाले लोग हैं।
रांची में एक कंपनी है, HEC कहा जाता है।
हम्म।
HEC आज़ादी के कुछ सालों के बाद मतलब इसकी स्थापना हुई थी और वहां पर इसको कहा गया मदर ऑफ इंडस्ट्री, मतलब जो इंडस्ट्री आगे लगने वाले हैं देश भर में आने वाले टाइम में, उसमें जो इक्विपमेंट लगेंगे, जो मशीनें लगेंगी, उसको HEC तैयार करता था और अभी तक करता आ रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस HEC के क्लाइंट में ISRO भी हैं। तो ISRO ने मतलब ये आज से नहीं, काफी टाइम से लॉन्च पैड के अलावा कई सारे और इक्विपमेंट है जो HEC ISRO के लिए बनाकर देती आ रही है। ये दोनों कंपनियों के बीच में करार होता था कि आप ये सामान बना के दीजिए, इसकी ये कीमत है, और वो उसको अदा करते थे।
हम्म।
लेकिन और दूसरी बात यह है कि HEC ने ISRO के लिए दो लॉन्च पैड अब तक बनाकर दे दिया है और वो तीसरा लॉन्च पैड इस वक्त भी बना रही बना रही है। लॉन्च पैड वो चीज होता है जिस पर रख के किसी यान को लॉन्च किया जाता है, यानी आप कह सकते हैं सबसे सबसे बड़ा जो बेस है किसी यान के लिए वो बनाकर देती आ रही है।
हम्म।
लेकिन पिछले दो साल से, मतलब आप आप कह सकते हैं ये बीसवां महीना चल रहा है, HEC के कर्मचारियों को पिछले बीस महीने से कोई सैलरी नहीं मिली है। इन कर्मचारियों के हालात यह है कि ये इन्होंने तो पहले बैंक से लोन, पहले तो क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल किया, क्रेडिट कार्ड के बाद भी इन्होंने बैंक से लोन लिया केवल खाने के लिए, जीने के लिए।
हम्म।
जब उसका मतलब लिमिटेशन खत्म हो गया बैंक का और क्रेडिट कार्ड का, और वो लोन भी बढ़ने लगा, इसके बाद इन्होंने अपने रिश्तेदारों से कर्ज लिए केवल जीने के लिए। और जब एक लिमिट तक रिश्तेदार भी कितने कितना कर्ज देगा और कितनी बार देगा, जब वहां भी रास्ता बंद हो गया, अब उसमें से कुछ लोगों ने, एक ने इडली की दुकान खोली है, एक चाय की दुकान खोली है, एक मोमोज बेच रहा है और एक मकई जो मक्का होता है उसको पका कर शाम को बेचते हैं।
हम्म।
इसमें खासकर टेक्नीशियन सबसे ज्यादा है जो इस तरह का काम कर रहे हैं, जिनके सैलरी पच्चीस से तीस हजार से पैंतीस हजार के बीच में है।
हम्म।
ऑफिसर्स रैंक के जो लोग हैं उनकी भी हालत यही है, हालांकि वो अभी तक सड़क पर नहीं आए हैं, मतलब इस स्थिति पर नहीं पहुंचे हैं, लेकिन बड़ी संख्या में जो टेक्नीशियन है उनके ये हालात हैं।
हम्म।
खबर छपने के बाद PIB ने कहा कि ये हेडलाइन बीबीसी की भ्रामक है और उसने आगे ये लिखा कि इसमें ISRO ने, HEC ने Chandrayaan-3 के लिए कुछ भी इक्विपमेंट बना, मतलब लॉन्च पैड का ऑर्डर Chandrayaan-3 के लिए ISRO HEC को नहीं दिया गया था।
हम्म। हम्म।
सच्चाई यही है कि जब आप, मेरा साफ ये कहना है कि जब आप अपनी, जब कोई कार खरीदने जाते हैं तो आप कंपनी को ये नहीं कहते कि मैं अपनी बेटी को दहेज में देने जा रहा हूँ या फिर मैं इसे किराए पे मतलब चलाऊँगा या फिर मैं इसे खुद चलाऊँगा। आप जाते हैं, सामान लेते हैं और अपने हिसाब से उसका इस्तेमाल करते हैं।
हम्म।
तो ISRO ने कभी ये कहकर ऑर्डर नहीं दिया कि आप ये लॉन्च पैड या दूसरा जो इक्विपमेंट बना रहे हैं वो चंद्रयान वन के लिए है या मंगलयान के लिए या आदित्य वन के लिए है।
हम्म।
ISRO ने जो ऑर्डर दिया वो बना के दिया।
हम्म।
तो मतलब इस पूरे प्रकरण का ISRO से डायरेक्ट कोई नाता है भी नहीं। एक कंपनी Chandrayaan-3 या ISRO से भी कोई मतलब जो सैलरी नहीं मिल रही है इस पॉइंट पर ISRO या HEC के बाकी जो क्लाइंट कंपनियाँ हैं उसे कोई नाता नहीं है।
Chandrayaan-3 से। हम्म। हम्म।
लेकिन सवाल यह है कि HEC जैसी कंपनियाँ जो देश के रक्षा क्षेत्र में और कई सारे सेक्टर में काम कर रही है, देश में जितनी भी कंपनियाँ आज तक एस्टेब्लिश हुई है, चाहे सीसीएल हो, मतलब कोयला की जितनी सारी कंपनियाँ, उनके लिए कई सारे इक्विपमेंट बना कर दिया है। वो कंपनी और उस कंपनी के जो कर्मचारी हैं वो पिछले 20 साल से सैलरी के लिए ही लड़ाई लड़ रहे हैं।
जी जी।
और सेंट्रल गवर्नमेंट ने साफ तौर पर पार्लियामेंट के अंदर कह दिया कि हमारे पास इनको सैलरी देने के लिए कोई प्लान नहीं है, HEC खुद इसका इंतजाम करे।
मैं आ, जो दर्शकों को बता दूँ कि जो PIB ने ट्वीट किया, पहले उसने लिखा कि ये हेडलाइन भ्रामक है, और दूसरा जो ट्वीट है उसमें लिखा है कि HEC को Chandrayaan-3 के लिए किसी भी घटक के निर्माण का काम नहीं सौंपा गया था। पहले तो हेडलाइन में ऐसा Chandrayaan-3 का जिक्र नहीं है, और तीसरे या चौथे पैराग्राफ में जो वहाँ के मैनेजर के रूप में काम करने वाले पुरेंदु दत्त मिश्रा हैं, उनका कोट है जो साफ साफ कहते हैं कि तकनीकी तौर पर केंद्र सरकार सही हो सकते हैं क्योंकि Chandrayaan-3 के लिए अलग से कोई लॉन्च पैड नहीं बनवाया गया, लेकिन सच्चाई ये है कि हमारे अलावा भारत में और कोई कंपनी लॉन्च पैड बनाती ही नहीं है। तो साफ साफ वो कह रहा है, मतलब ये जो उनका कोट है वो जो साफ साफ कह रहा है कि अब आप हो सकता है टेक्निकली कि Chandrayaan-3 के लिए हमने नहीं बनाया है, लेकिन जो भी हम ही बना रहे हैं। तो PIB को इतनी जल्दबाजी क्यों थी कि फेंक उसको मिसकोट बता दो, जबकि उसका ISRO से वो तो उस कंपनी को पैसे देने हैं जो कंपनी उन आ, के वो कर्मचारी हैं। तो आपको कोई फ़ोन वोन आया था PIB वालों से कि क्या खबर लिखे हो?
नहीं, PIB की तरफ से मेरे पास कोई फोन नहीं आया।
हम्म।
हाँ, मेरे पास जिस संस्थान के लिए मैंने खबर किया वहां से आया था कि जो आपने खबर लिखी उसके कुछ जो जरूरी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप हमें दीजिए, ये मतलब आ, मतलब आ, क्या कहते हैं उसको क्लेरिफाई करने के लिए।
हम्म। हम्म हम्म।
तो जो ISRO की तरफ से जो ऑर्डर की कॉपी थी जो HEC को मिला था वो हमने ना छापने की शर्त पर मेरे पास थी, वो कॉपी हमने भेजी थी, जिससे कि साबित मतलब ये बात सही थी कि भाई ऑर्डर तो दिया ही गया। इनफैक्ट तीसरा लॉन्च पैड जो इस वक्त भी बना अभी बन रहा है, जिसका काम 40 से 50% के आसपास तक पूरा हो चुका है। हालांकि कब तक पूरा होगा क्योंकि अब HEC के पास अपना कोई पैसा नहीं है जो आगे वो काम कर पाए। हालात यह है कि HEC ने उस लॉन्च पैड के लिए अब एलएनटी कंपनी को वो ऑर्डर दे दिया है, आप ये काम पूरा करिए, पूंजी लगाइए और तकनीकी मदद आप हमसे ले लीजिए, करेक्ट। तो एक चर्चा ये भी है कि आने वाले टाइम में अभी कि अडानी और टाटा और एलएनटी जैसी कंपनियाँ रक्षा क्षेत्र में उत्पादन के मतलब उत्पादन के लिए उतर रही है, तो ये भी चर्चा है कि आने वाले टाइम में इस तरह की कोई कंपनियाँ उसको टेक ओवर करे, लेकिन इस कंपनी की हालात तब तक इतनी खराब हो जाएगी कि इन प्राइवेट कंपनियों को टेक ओवर करते वक्त बहुत कम पैसे का इस्तेमाल करना पड़े।
हम्म।
तो अभी भी अगर वो खरीदती हैं तो बहुत ज्यादा पैसा लगेगा, लेकिन जब इसकी स्थिति और खराब हो जाएगी तो शायद थोड़े और ज्यादा कम दाम में वो टेक ओवर कर पाए।
एक चीज़ मुझे क्लियर कर दीजिए और हमारे दर्शकों को भी कि HEC जो है वो सरकारी कंपनी है, पीएसयू है, और उसके हालात इतने ख़राब क्यों हैं कि अपने कर्मचारियों को सैलरी नहीं दे पा रही है? ये दो चीज़ें एक बार अगर आप स्पष्ट कर सकें।
HEC एक पीएसयू है जिसके ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट का नियंत्रण होता है और इसकी, लेकिन ये है, ये बात सही है कि HEC को इस फॉर्म में तैयार किया गया तो वो उत्पादन करे और अपनी कमाई खुद करे, उससे सैलरी वहन करे, बाकी और बाकी चीजों को हैंडल करे।
हम्म।
लेकिन इस कंपनी पर सीधा केंद्र सरकार का नियंत्रण है, उसके लिए केंद्र सरकार ही जिम्मेदार है। मतलब उसके लाभ के लिए, लाभ अगर होता है तो इसमें केंद्र सरकार के खाते में है और हाँ अगर नुकसान है तो जाहिर सी बात है उसकी जिम्मेदारी भी सरकार को लेनी पड़ेगी। पहली बातचीत। दू, दूसरा सवाल क्या था आपका कि ये घाटे में क्यों गई?
हाँ, हालात ऐसे क्यों हैं कि सैलरी नहीं दे पा रही है?
घाटे में जाने का दो तीन जो इम्पोर्टेंट कारण ये है कि जैसे कि इस कंपनी के इस, ये कंपनी जब जिस वक्त बनी थी ये रसिया के सहयोग से बनी थी, मतलब उस वक्त का जो यूएसएसआर था उसके सहयोग से बनी थी, और आज से साठ साठ साल के आसपास, साठ पैंसठ साल के आसपास हो गया उसके बने हुए। लेकिन अभी तक उस जो मशीनें उस वक्त लगी, आज तक उन मशीनों को रिनोवेट नहीं किया गया, मतलब उसको चेंज ही नहीं किया गया।
जी।
नई टेक्नोलॉजी के हिसाब से, नए टाइम और अभी जो डिमांड है उसके हिसाब से उस, उस मशीनों को तैयार नहीं किया गया या फिर चेंज नहीं किया गया। ये पहला कारण है। दूसरा कारण है कि जिस तरह का सामान HEC बनाती है, अगर आप लॉन्च पैड का ऑर्डर होगा तो एक ही लॉन्च पैड बनेगा, लेकिन उसमें टाइम, पैसा और मैन पावर तो उतना ही लग रहा है।
हम्म। हम्म।
लेकिन वो एक बन के, यानी कि उसका जो मॉडल भी बना, मशीन तैयार करने के लिए आप सांचा या ढांचा जो तैयार करते हैं, उसका दोबारा कभी फिर इस्तेमाल नहीं हो सकता है।
हम्म।
तो एक बार आपने बनाया, दूसरा आप नहीं बना सकते। तो जो लगातार प्रोडक्शन होता है, जैसे बाइक वगैरह की कंपनी एक मॉडल बना, एक सांचा बना, उसका बनता रहा, तो चीजें प्रॉफिट में जाती। एक कारण ये भी रहा। तीसरा कारण ये रहा कि ये पिछले मतलब इस पिछले चार साल से इस कंपनी के पास अपना कोई डायरेक्टर नहीं है, कोई एमडी नहीं।
ये केंद्र सरकार यहाँ अपॉइंट करते हैं।
केंद्र सरकार या बिल्कुल केंद्र सरकार अपॉइंट करती है। अभी भेल जो कंपनी है उसके जो एमडी सीएमडी है वही इसके इंचार्ज में है और वो दिल्ली में बैठते हैं और इसका मुख्यालय रांची में है, तो साल में एक आध बार आते हैं विजिट करने के लिए।
हम्म।
अब ऐसे में फाइल जो मतलब जो डिसीजन होना चाहिए, क्योंकि किसी भी घर को चलाने के लिए गार्जियन का डिसीजन इंपॉर्टेंस होता है।
हम्म।
गार्जियन के नीचे जो दूसरे मतलब लेवल पे गार्जियन होते हैं वो भी इसी HEC के पास अपना नहीं है, वो भी मतलब समझिए किसी और कंपनी में वो डायरेक्टर है, वो इसके भी डायरेक्टर है, यानी कि प्रभार में चल रहा है। ये तीन चार कारण है कुल मिलाकर। और कुछ एक छोटा सा कारण ये भी है कि HEC में मजदूर संगठन जो है उनकी अपनी भी इंटरनल पॉलिटिक्स रही है, जिस वजह से कई बार प्रोडक्शन प्रभावित रहा या कई तरह का मतलब जो बाधाएं इसको लेकर आती रही।
तो अभी जो उसके जो भी वहाँ पे इंचार्ज हैं एच सी के HEC के, वो क्या कह रहे हैं कि सैलरी दे पाएंगे नहीं? और एक चीज़ और कि ये लोग जो जैसे पीएससी वगैरह में तो सरकारी कर्मचारी ही काम करते हैं, तो ये लोग जो छोल बर्गर बेच रहे हैं, जो मोमोज बेच रहे हैं, ये क्या कॉन्ट्रैक्ट पे थे या ये सरकारी कर्मचारी थे?
नहीं, ये जो अभी जिन लोगों को मैंने स्टोरी में, जिनसे मैंने बातचीत की स्टोरी करने के दौरान, वो सारे सेंट्रल गवर्नमेंट के कर्मचारी है। फोर्थ ग्रेड के जो कर्मचारी जो कॉन्ट्रैक्ट पर थे उनमें से बारह सौ को लगभग एक बारह तेरह सौ लोगों को एक हफ्ता दस दिन पहले ही निकाला जा चुका है।
बारह सौ लोगों को निकाला गया है।
मतलब जो निकाला जा चुका है, जो फोर्थ ग्रेड जो कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट पर थे उनको निकाल दिया गया है।
और दूसरी तरफ सरकार ये पचहत्तर हज़ार वो बांट रही है, प्रधानमंत्री रोजगार बांट रहे हैं, और उधर बारह सौ लोगों को एक साथ निकाल दिया गया।
हम्म हम्म। मैंने पहले भी कहा था कि जो प्राइवेट कंपनी है इसको टेक ओवर करने का प्लान कर रही है, इसको इस स्थिति पर पहुंचाया जाएगा कि इसको खरीदने में बहुत कम पैसों का इस्तेमाल होगा फिर।
जो M T N L B S N L का जो हाल हुआ।
हाँ, मतलब लगभग उस बिल्कुल उसी रास्ते पर ये मतलब ये कंपनी जा रही है।
जी जी। इन लोगों से आपकी बात हुई जो सरकारी सरकारी कर्मचारी हैं, जो लोग हैं जिनसे आपने बात की, वो सरकारी कर्मचारी हैं, तो उनको तो और सुविधाएं मिलती होंगी, इलाज का या पेंशन वगैरह, वो सब मिलता है कि वो सब भी बंद हो गया है?
बिल्कुल।
पेंशन मतलब अभी तो रिटायर नहीं हुए हैं, वो तो रिटायर होने के बाद, लेकिन दूसरी सुविधाएं इलाज उलाज वाली वो मिल रही कि वो भी बंद है?
अब पेंशन वाला तो मस उनको एकमात्र सुविधा जो अभी भी जिसका जो सबसे बड़ा स्ट्रेंथ उनके पास अभी भी बचा हुआ है वो है HEC अपने कर्मचारियों का आवास देती है, जिसका किराया बहुत मतलब सौ रुपये डेढ़ सौ रुपए के आसपास है इस, इस वक्त है शायद, मुझे अच्छे से जानकारी नहीं किराए का।
हम्म। हम्म।
तो वो उनके पास यह है कि उनका रहने के लिए उनके पास छत है, लेकिन बाकी जो सुविधा है अब पेंशन में तो उस मद में जो पैसा कट रहा था या फिर जो क्रेडिट कार्ड कंपनी के नाम पे मिल रही थी आपको बैंक की तरफ से, आराम से लोन मिल जा रहा था, कई लोगों ने लोन लेकर गाड़ी खरीद ली।
हम्म। हम्म।
अब यह है कि वो पैसा चुका नहीं पा रहे क्योंकि सैलरी नहीं मिल रही है, तो कंपनियां गाड़ी उठा के लेके चली गई। जिनका लोन लेने का लिमिट खत्म हो गया अब वो लोन भी नहीं ले सकते हैं, तो उनके ऊपर लोन का जो इंटरेस्ट है वो बढ़ता जा रहा है। लोन तो चुकाना है ही और लोन का इंटरेस्ट भी चुकाना होगा।
हम्म।
तो अगर इनके पास सैलरी आती भी है तो इनके पास बहुत मामूली पैसा बचेगा, क्योंकि उसमें से अधिकतर पैसे तो खत्म कर चुके हैं।
हम्म। आपने अपनी स्टोरी में लोकसभा के एक डेटा का जिक्र किया है कि 2018 से लगातार कंपनी घाटे में जा रही है। 18-19 फाइनेंशियल ईयर में 93 करोड़, उसके बाद 19-20 में 405 करोड़, उसके बाद 175 करोड़, फिर 21-22 में दो सौ छप्पन करोड़ और लास्ट फाइनेंशियल ईयर में दो सौ तिरासी करोड़। इस कंपनी का कभी अच्छा भी दौर था, जैसे आप कह रहे हैं कि एक संभावना आप जता रहे हैं कि जो प्राइवेट प्लेयर्स आने वाले हैं इसको इतना मजबूर कर दो कि ये सस्ते में बिक जाए, तो ये जो पाँच सालों से ही घाटा है या जो उधर के लोग हैं जो कर्मचारी वो बताते हैं कि ये पहले से ही लगातार घाटे में है और डेटा अपने पास पाँच साल का है, क्या है?
नहीं, डेटा अपने पास पांच साल का ही है और उससे पुराना डेटा भी है, क्योंकि ये मतलब ये अभी के सरकार से डिमांड कर रहे थे, इसलिए हमने सरकार का दिया कि लगातार घाटे में जा रही थी, इसलिए हमने इस डेटा का ज़िक्र किया।
हम्म। हम्म।
ये कंपनी पहले भी घाटे में गई है, लेकिन ये घाटे से उभरी भी है। ऐसा नहीं है कि ये घाटे से उभरी नहीं है। और इनफैक्ट जो पाँच साल पहले की जो स्थिति थी वो उसमें हर साल कुछ ना कुछ ये प्रॉफिट में जा रही थी।
हम्म।
लेकिन इस वक्त अब HEC के पास इतना ज़्यादा कंपनी के ऊपर कर्जा है जो इसको सिक्योरिटी देती है सीआईएसएफ, उसको पैसे लौटाने हैं।
हम्म।
बिजली का बिल है जो पिछले दो मतलब ढाई तीन चार साल से बिजली बिल इसने चुकता नहीं किया है, वो करोड़ों रुपए हमें, कितना करोड़ों का मुझे आइडिया नहीं, मतलब कम से कम ढाई तीन सौ करोड़ के आसपास, इससे ज्यादा तो इसका बिजली बिल होगा कंपनी का।
हम्म।
तो कई पानी का बिल है, बिजली बिल है।
हम्म।
अब लेकिन इस बीच में क्या है कि कंपनी के पास बहुत सारे बहुत जमीन थी, मतलब ये HEC का एक इंपॉर्टेंस ये भी है कि रांची को बसने में, रांची का जो अभी का जो फॉर्म है, जिस जिस मतलब जिस जैसे रांची दिखता है उसको बनाने में सबसे इंपॉर्टेंट रोल कह सकते हैं तो HEC का रहा है। अगर उस वक्त HEC यहाँ नहीं, नहीं होता तो ये शहर बस नहीं पाता।
कैसे?
देश भर के लोग यहाँ आके, मतलब साउथ, खासकर दक्षिण भारत के कई सारे कर्मचारी यहाँ लंबे टाइम तक रहे। तो HEC को जमीन बड़ी संख्या में मिली थी। तो अब ये है कि मतलब जैसे क्या होता है कि बाप ने बेटे को जमीन दे दी, जायदाद दे दी, बेटा कमा नहीं पाया तो अब वो जमीन बेचकर जीवन गुजारा कर रहा है।
हम्म। हम्म।
यही हाल HEC का भी हो गया।
जी।
बड़ी संख्या में जमीन स्मार्ट सिटी के लिए जमीन बेची गई और भी बहुत कम कीमत पर।
हम्म।
इसके अलावा जो स्टेडियम बना है, क्रिकेट स्टेडियम, HEC के जमीन पर बना है, HEC ने जमीन उसको बेची है जेएससीए को। हाई कोर्ट का निर्माण हुआ वो HEC की जमीन पर बना है। तो ये जमीन बेचकर जो उससे पैसा है, कुछ हद तक इन्होंने कर्जा थोड़ा बहुत चुकता किया है, लायबिलिटीज थोड़ा कम किया, लेकिन अभी भी इस कंपनी को कम से कम जिन कर्मचारियों के बात तीन हजार करोड़ के आसपास की जरूरत है, इतना तो कई सारे बैंक डिफॉल्टर का लोन माफ कर दिया गया है।
हम्म हम्म।
जितना मतलब उसका आंकड़ा मेरे पास अभी नहीं है, मैं ढूंढ रहा था, अगर वो मिलता तो मैं जरूर बताता।
हम्म।
कई सारे डिफॉल्टर का लोन माफ कर दिया गया, जितने पैसे में ये चीज कंपनी दोबारा खड़ी हो सकती है।
जी जी। आपने जो भाजपा के सांसद हैं रांची से, उनसे भी बात की है, और सुबोध कांत सहाय जो कांग्रेस के एक समय पे दिग्गज नेता थे, मंत्री थे केंद्र सरकार में, उनसे भी। तो संजय सेठ कह रहे हैं कि हमने जब जब प्रकाश जावड़ेकर मंत्री हैं उनसे मिला, अर्जुन राम मेघवाल मंत्री हैं उनसे मिला, महेंद्र नाथ मिश्र मंत्री हैं उनसे मिला। तो सरकार, जैसे आपने बताया भी कि सरकार ने ये, सरकार का ये कहना है कि इसको इस तरीके से बनाया गया था कि कंपनी खुद कमाए और अपना खर्चा चलाए। लेकिन जब जैसे आप देखिए प्रसार भारती को भारत सरकार ने कुछ 2000 करोड़ का कुछ हेल्प किया है, मतलब तो क्या ऐसी कंपनी को जो सैकड़ों लोगों की नौकरी चल रही है, रोजगार चल रहा है, तो सरकार आखिर आँख क्यों मोदी हुई है? क्या वही कॉन्स्पिरेसी है जो आप थोड़ा संभावना जता रहे हैं?
उसकी तो संभावना है ही।
हम्म।
आ, एक कारण ये भी है कि मतलब ये बात सही कि रांची के सांसद ने लगातार इस इशू को पार्लियामेंट के अंदर भी दो बार उन्होंने उठाया है और केंद्र सरकार का टका सा जवाब रहा कि हमारे पास HEC को आ, मतलब सुधा मतलब ठीक HEC की स्थिति ठीक करने के लिए कोई प्लान नहीं है। एक लाइन में जवाब, जो लिखित जवाब मैंने पढ़ा है राज्यसभा और लोकसभा की वेबसाइट से, वो एक लाइन मेरा।
और HEC का जो एरिया है वो रांची के लगभग छः पाँच चार से पाँच विधानसभा सीट को प्रभावित करता है डायरेक्टली, क्योंकि ये उतने एरिया में फैला हुआ है, इसे कर्मचारी और कर्मचारियों के परिजन उन इलाकों में रह रहे हैं और रांची लोकसभा सीट को प्रभावित तो करता ही करता है। मतलब आधे से ज्यादा लोग HEC वाले इलाके में रह रहे हैं जो वोट करते हैं लोकसभा सीट पर। और यही वजह कि, और मतलब जितनी बार सुबोधकांत सहाय जीत कर आए हैं और केंद्रीय मंत्री बने, उसमें HEC का एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा है, क्योंकि HEC के लिए लगातार आवाज उठाते रहे और उसका वोट उनको मिलता रहा।
तो आखिर सरकार मदद क्यों नहीं कर रही है? मतलब ये संजय सेठ ने ऑफ़ द रिकॉर्ड मतलब ऑफ़ द रिकॉर्ड ना बताया या किसी नेता ने आपको ऑफ़ द रिकॉर्ड बताया कि सरकार का इरादा क्या है?
मेरे पास वो जो पहला वाला था कि कोई कंपनी इसको ओन करेगी दूसरी प्राइवेट कंपनी, उसके अलावा दूसरा कोई कारण और नजर नहीं आ रहा है।
हम्म।
और दूसरा ये भी है कि जिस तरीके के काम HEC कर रही है वो, वो उस तरीके के काम प्राइवेट कंपनियाँ शुरू करने जा रही हैं, इनफैक्ट जैसे एल ने कर दिया है, तो प्राइवेट प्लेयर को लाभ पहुँचाने के लिए एक तरह से ये एक मतलब इसको धीरे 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 कंडम किया जा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा यह है कि अगर इसको डायरेक्टली मतलब इसको तीन मतलब ये तीन चार हजार करोड़ की मदद दे भी दी जाए और कंपनी दोबारा से खड़ी हो जाए, तो पता नहीं सेंट्रल गवर्नमेंट कितना ओन कर पाएगी इस चीज को कि हमने खड़ा किया, या फिर इसका जो प्रोडक्शन है जिस तरीके से वो इसका लाभ अपनी इमेज के लिए कितना कर पाएगी, इसका अंदाजा हमको नहीं।
हम्म।
शायद हमको लगता है उसमें ज्यादा फायदा ना मिल रहा हो, इसीलिए ध्यान नहीं दे रही। नहीं तो अगर इमेज को फायदा होता तो खासकर सेंट्रल गवर्नमेंट के जो मुखिया हैं तो उनके इमेज को अगर फायदा होता तो जरूर इसको कर दिया होता।
हम्म। तो नाम बदल के हो सकता है ना कि नाम बदल के बोला हमने इसको बचाया, हो सकता है सरकार चाहे तो।
हाँ, कांग्रेस वाले तो कह रहे हैं कि नेहरू जी ने बनाया तो हम इसको हर हाल में बचाएँगे। अब हो सकता है ये ये भी साहब के ईगो को हर्ट कर गया हो।
हाँ। तो सुबोधकांत सहाय कह रहे हैं कि अगर केंद्र सरकार मदद नहीं कर रही है तो स्टेट गवर्नमेंट करे। क्या स्टेट गवर्नमेंट सहयोग नहीं कर सकती क्या? रकम बड़ी है पर स्टेट गवर्नमेंट कुछ कर सकती है इस कंपनी को बचाने में?
भाई स्टेट गवर्नमेंट के पास अपनी स्कीम है, इतनी बड़ी कंपनी वो इसके मतलब उसका वो ओन तो करती नहीं है कंपनी को।
हाँ।
हाँ, उसके लोग इस इलाके में रह रहे हैं और उसका जो इकोनॉमिक है उसका फायदा आ, मतलब सीधे तौर पर झारखंड को भी बड़े से मतलब बड़ी मात्रा में मिलता है। तो हमको ये लगता है कि सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को दोनों को मिल को एक प्लान कर लेना चाहिए कि आधा खर्चा या थर्टी फोर्टी परसेंट खर्चा स्टेट गवर्नमेंट मतलब ओन करे और आने वाले टाइम में जो प्रॉफिट होगा उसमें उतना ही हिस्सा स्टेट गवर्नमेंट अपना उठाए।
हम्म।
तो ये एक म्यूचुअल हो सकता है अगर दोनों प्लान करें तो।
हम्म।
इसलिए कांग्रेस चूंकि सरकार में तो है लेकिन डिसीजन मेकिंग में झारखंड में उतनी लेवल पे नहीं है, इसीलिए हो सकता है हेमंत सोरेन पे दबाव बनाने के लिए या फिर अपनी तरफ से एक और पासा फेंकने के लिए कांग्रेस ये बात कह रही है।
जी जी। इस रिपोर्ट को आप बीबीसी हिंदी पर पढ़ सकते हैं और PIB ने जो कहा कि ये हेडलाइन भ्रामक है और उन्होंने दूसरे ट्वीट में लिखा कि Chandrayaan-3 के लिए पैड नहीं बनाया। एक तरीके से लगता है कि जिसने भी PIB के लिए fact-check किया है उसने खबर ही नहीं पढ़ी, सिर्फ हेडलाइन देखा और पूर्व में जो खबरें इसको लेकर छपी है अलग अलग संस्थाओं में परसेप्शन बनाया और उसको फेक न्यूज या जो अपना PIB fact checker उस पर डाल दिया। अब हम काशिफ के पास लौटते हैं आखिरी दो सवाल है मेरा आपसे।
उससे पहले मैं एक छोटी सी बात बोलूँ आनंद भाई का ये करते हुए कि वो यही कह रहे हैं ना कि PIB वालों ने ये कहा है कि हेडलाइन misleading है।
हाँ। हाँ।
तो उन्होंने हेडलाइन ही उनको misleading लगी, खबर बुरी नहीं लगी उनको, हेडलाइन की ही बात वो कर रहे हैं खंडन।
<laughs> जी जी।
उन्होंने हेडलाइन ही बस पढ़ा, उनको वही लगा कि यही गलत है तो इसी को कंडम कर दो, बाकी
जी जी।
और उससे मिलती जुलती खबरें रांची के अखबारों में लगातार कई सालों से बॉस, ये पहली बार कई सालों से छपती आ रही है।
कोई और
हम्म।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
और उससे भी बड़ी बात कि इकोनॉमिक टाइम्स के हवाले से टाइम्स ऑफ इंडिया ने खबर किया कि ये मतलब ये सरकार ने कहा है कि भेल के जो डायरेक्टर उनसे बिठा के मीटिंग, मीटिंग किया और कहा है कि इसको, इसका सॉल्यूशन निकाला जाए। लेकिन भेल के डायरेक्टर ने नाम ना बताने की शर्त पर कहा कि ISRO ने ऑर्डर दे, ऑर्डर दिया था, ISRO के सामान की सप्लाई कर दी गई, ISRO के ऊपर कोई बकाया नहीं। भैया इसमें ISRO के बकाया का तो कोई बात ही, सेंट्रल गवर्नमेंट को सैलरी तो सेंट्रल गवर्नमेंट को देना है, इसमें ISRO क्यों पैसा देगी भैया, सैलरी क्यों देगी?
हम्म। बिल्कुल वही है कि ISRO ISRO का बस इसमें यह है कि वो कंपनी ISRO के लिए बनाती है, बस वही है, और वो एकमात्र रिलेशन है और Chandrayaan-3 की सफलता है तो कोई भी आदमी चाहता है कि इतनी बड़ी सफलता है तो हमारी भी बात सुन लो, हमें पैसे दे दो, जो हम अठारह उन्नीस महीने से काम कर रहे हैं, बच्चे को इस बच्चे का फीस नहीं जा रहा, सब चाहेंगे कितना बड़ा काम हो तो हमारा तो मिल जाए।
अब राष्ट्रीय गौरव का मसला है तो भैया उससे हर कोई कनेक्ट खुद को करता ही है और ये तो ऑलरेडी कनेक्टेड है।
बिल्कुल बिल्कुल। काशिफ, आपसे आखिरी दो सवाल है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया, जो एक समय था कि कांग्रेस में जब वो थे तो माना जाता था कि कमलनाथ, सिंधिया और दिग्विजय सिंह ये तीन लोग हैं। अब वो उस BJP में है जहाँ पे नरेंद्र सिंह तोमर हैं, Shivraj Singh Chouhan हैं, इतने बड़े बड़े लीडर हैं वहाँ पे। अभी उनकी क्या स्थिति है, क्योंकि ये जो नई सरकार जो अभी चुनाव लड़ने जा रही है BJP की, उसको बनवाने में उनकी भूमिका थी। कल का जो लिस्ट आया मैंने देखा उनकी साथ ही माने, उनके आ, करीबी माने जाती हैं और उनके साथ जो लोग विधायक कांग्रेस छोड़े थे उसमें वो शामिल थी इमरती देवी, उनको टिकट दिया गया है। तो सिंधिया की अभी क्या स्थिति है, पावरफुल हैं या वो जो कांग्रेस आरोप लगा रहे कि हमारे में थे तो साहेब कहा जाता था, इधर उनको पीछे चौथे नंबर रो में बैठाया जाता है, पहले राहुल गांधी के बगल में बैठते थे, क्या है सिंधिया का पूरा मसला?
हालांकि उनसे जुड़ी इंफॉर्मेशन बहुत पब्लिक डोमेन में नहीं है और पत्रकार भी जो है हिटमैन बनने से बचते हैं कि उनके बारे में बहुत कुछ डिटेल में लिखा जाए।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो मोटी मोटी बातें मैं सिर्फ ये बताता हूँ आपको कि ऑब्जर्वेशन जो अब तक का ये है कि जब से वो पार्टी में आए उसके बाद से उनकी जर्नी देखने की बस एक बार ज़रूरत है, तो बहुत सारी चीज़ें उसमें साफ हो जाएंगी कि वो आ, अपने लोगों को लेकर के आए, उनको मंत्री बनवाया और बाद में उपचुनाव हुआ, उपचुनाव में करीब आठ सात आठ सीटें वो हार गए, ग्वालियर की भी एक। और।
उसके बाद उन्होंने कोशिश की कि अपने लोगों को सरकार में एडजस्ट करवाएं। तो चूंकि सरकार उनके ही बदौलत बनी थी तो उनके लोगों को एडजस्ट किया गया, ठीक है।
हम्म।
लेकिन अब जो तेईस का चुनाव है उसके बाद वो केंद्रीय मंत्री बना दिए गए, राज्यसभा भेज दिए गए, केंद्रीय मंत्री बना दिए गए। लेकिन उसके बाद की जो उनकी जर्नी है, उसके बाद जो हुआ पंचायत चुनाव, उसमें उनकी बहुत से नहीं रही।
हम्म।
इवन कि उनका आ, उनका प्रपो, प्रपोज किया हुआ मेयरल कैंडिडेट भी ग्वालियर में पार्टी ने खड़ा नहीं किया।
हम्म।
बात तो यहाँ तक है कि पार्षदों का टिकट भी नहीं दिया जो सिंधिया जी ने पार्टी को कहा। और उसके बाद आप आइए अभी के चुनाव में, तो अभी के चुनाव से भी वो कैंपेन से, चुनाव समिति से, उनकी बैठकों से, पता नहीं एक तरह एक दूरी है। वो बोल रहे हैं, वो कोशिश कर रहे हैं, हालांकि, और वो जितना झुक करके और लोगों के साथ मिलजुल के मिल रहे हैं, हम मुझे लगता है कि अगर कांग्रेस में होते तो आज वही सर्वे सर्वा होते, इसी तरह के अगर उनका बिहेवियर होता। लेकिन एक स्टार्क डिफरेंस देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ जब ये थे तब वो महाराज थे, उससे नीचे कोई बात नहीं थी, और यहाँ पे आने के बाद वो एक कार्यकर्ता के तौर पे अपने आप को प्रस्तुत कर रहे हैं, पेश कर रहे हैं। लेकिन पार्टी में उनकी जो वरीयता है उसका उस तरह से सेंट्रल लीडरशिप तो रिस्पॉन्ड कर रही है। जैसे प्रधानमंत्री जी जिस इवेंट में आते हैं और सिंधिया जी वहां पे, तो उनको प्रॉपर रिस्पॉन्स मिलता है कई जगहों पे, लेकिन कई जगहों पे वो एकदम साइडलाइन रहते हैं, तो उनको भाषणों में बहुत उनको शामिल नहीं है।
हम्म।
चुनाव की की जो रणनीति बन रही है, मुझे नहीं अंदाजा कि उसमें वो कितने शामिल हैं, क्योंकि उस मीटिंग की डिटेल्स नहीं आती। लेकिन जो ग्राउंड पे देखने को मिल रहा है कि वो कटे कटे से हैं।
हम्म।
और पार्टी के लोग भी अब ये कहने लगे हैं कि हाँ, भले ही उस वक्त फायदा दिया, लेकिन उनके आने से पार्टी को नुकसान हो रहा है। क्योंकि जितने लोग अब तक करीब चालीस लोग छोड़ के कांग्रेस में आए हैं BJP से, उसमें जो ज्यादातर दुखी लोग हैं वो सब का सब सिंधिया का रीजन देते हैं लगभग।
हम्म।
अगर हम उन चालीस में से मान लें कि पैंतीस BJP के हैं, तो पैंतीस में से पच्चीस छब्बीस आपको जो है वो वही लोग मिलेंगे जो उनके साथ गए थे या उनसे दुखी हैं उनके पार्टी में आने की वजह से, चाहे वो वरिष्ठ नेता हो चाहे वो लोकल नेता हो। तो पार्टी के लेवल पे बहुत एक्सेप्टेंस उनकी नहीं है। आरएसएस के उनकी काफी मदद कर रहा है पार्टी के अंदर उनको करने की, लोगों से मिलवाने की। जो उनके प्रतिद्वंदी थे, मतलब बिटर राइवल जिसको हम कहते हैं, प्रभात झा, और he was the only person जो कि बहुत वोकल होकर के बोलता था और चुनाव के दौरान छह महीने पहले से प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू कर देते थे वो सिंधिया जी को लेकर के।
हम्म।
और दूसरे थे जयभान सिंह पवैया, ये बजरंग दल के बड़े राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं और कार्य सेवक रहे हैं।
हम्म।
बाबरी डिमोलिशन में इनका पार्टी में बड़ा दबदबा है, ग्वालियर चंबल के बड़े नेता हैं ये मंत्री भी रहे हैं, वो भी बेटर राइवल थे, लेकिन उनसे भी दोस्ती कर ली गई। तो पार्टी के लेवल पे लगातार कोशिश की जा रही है, खास करके संघ द्वारा कि उनको पार्टी में उनकी एक्सेप्टेंस बढ़े, लेकिन जो लोकल लीडरशिप है वो उसको एडमिट करने को तैयार नहीं, क्योंकि वो उनके प्लेट का खाना छीन के किसी और को दे रहे हैं।
हम्म। जी जी।
तो इस तरह की चीजों की वजह से पार्टी में वो स्ट्रांग पोजीशन नहीं है जो कि 18 में उनकी कांग्रेस में थी। कांग्रेस में क्या थी, मैं 30 सेकंड दूंगा कि district ticket distribution, poll poll campaign, जितने भी तरह के डिसीजंस, खास करके ग्वालियर चंबल का अगर कोई मामला हो और बात राहुल गांधी तक भी पहुंच जाती थी तो वो बात यहीं तक आती थी कि आप सिंधिया जी से बात कीजिए, there is no authority than Scindia.
हम्म।
वहां पे ये हालत थी। और अभी हालत ये हो गई है कि जिस चंबल में ये थे उस चंबल से BJP के पांच छह बड़े नेता आते हैं, तो वैसे में इनका जाहिर सी बात है कि इनका दबदबा कम हो गया। नरेंद्र सिंह तोमर आते हैं, नरोत्तम मिश्रा आते हैं, वीडी शर्मा जो प्रदेश अध्यक्ष खुद आते हैं, जयभान सिंह पवैया हैं, तो ऐसे करके जो सारे बड़े फेस हैं वो सारे के सारे वहां पे हैं, तो इनका जाहिर सी बात है इन्फ्लुएंस कम हुआ है सरकार में, पार्टी में। कोशिश लगातार जारी है उनको ट्रस्ट बनाने की, उनको पार्टी में लेने की, एक्सेप्टेंस बढ़ाने की, खासकर संघ की, लेकिन उसमें कितना सक्सीड होंगे आ, उस पर नहीं कह सकते हैं। लेकिन पंचायत चुनाव का जो रिजल्ट रहा है और जो अभी के हालात ग्वालियर चंबल से आ रहे हैं, मतलब Congress is performing way better than without his leadership.
मेरा आखिरी सवाल है आपसे कि सरकार शिवराज सरकार, MP में भाजपा सरकार जितना ज़्यादा योजनाएं योजनाओं की घोषणा कर रही है उसी लेवल पे विज्ञापन छापे जा रहे हैं। मुझे याद है जब लास्ट ईयर प्रधानमंत्री के जन्मदिन पे ही चीता आए थे और दिल्ली में छोटे छोटे होर्डिंग से लेके बड़े बड़े होर्डिंग्स तक चीता को लेकर लगे थे। आजकल मैं अखबार पलटता हूँ तो आ, सिर्फ मतलब अभी हम MP की बात करें इसलिए मैं MP सरकार की बात कर रहा हूँ, हर रोज़ एक दो विज्ञापन छपते हैं, पंजाब सरकार के भी छपते हैं, छत्तीसगढ़ सरकार के भी होते हैं, राजस्थान सरकार के भी होते हैं, लेकिन अभी हम बात MP की करें तो MP सरकार का हर एक दो दिन बाद विज्ञापन छप जाता है दिल्ली के अखबारों में कि वहाँ पे ये हो रहा है। प्रधानमंत्री जब जाने वाले होते हैं तब तो छपता ही छपता है ये विज्ञापन पे। और मैं कभी कभी लोकल अखबार उधर का पढ़ता हूँ तो वहाँ तो और भी आ रहे हैं। तो विज्ञापन पे किस तरीके की नीति है, अखबारों को, मीडिया को कैसे मैनेज किया जा रहा है, कंट्रोल किया जा रहा है, कुछ है क्या ऐसा?
मैं दो बातें पहले पहले बोल के शुरू करूंगा। पहली बात ये कि आ, जितने भी एडवर्टीजमेंट के डेटा है वो हो सकता है मेरे से ज्यादा आपके पास हो, स्टेट गवर्नमेंट असेंबली में हो, चाहे वो आरटीआई के जरिए हो, चाहे वो अपनी वार्षिक प्रतिवेदन में हो, इसका कोई विवरण नहीं देती कि उन्होंने विज्ञापन पे कितना खर्च किया।
हम्म। हम्म।
अब मैं खुद तीन चार आरटीआई लगा चुका हूँ, विधानसभा में कई एमएलए ने सवाल लगाए हैं कि भाई सरकार ने पिछले तीन साल में कितना खर्च किया, किस चैनल को कितना दिया, लेकिन इसका कोई जवाब नहीं आता है।
हम्म।
जानकारी एकत्रित की जा रही है, एक लाइन में वो बात लिख दी जाती है जो पिछले आ, मुझे जहाँ तक पता तीन साल से लिखी जा रही है।
हम्म।
तो ये फंड के मामले में कितना खर्चा हो रहा है मैं ये नहीं कह सकता क्योंकि आंकड़ा नहीं है हमारे पास, सरकार ने कोई भी आंकड़ा नहीं दिया।
हम्म।
लेकिन हाँ, आप ये कह सकते हैं कि आ, सरकार विज्ञापन छाप रही है। लगभग एक न्यूज़पेपर को एक महीने में पचास पचास पेज के विज्ञापन दिए जा रहे हैं और जो हर रोज विजिबल है, मतलब टाइम्स ऑफ इंडिया और और जो भोपाल के लोकल न्यूज़पेपर्स हैं, चाहे वो पत्रिका हो, पीपल्स न्यूज़ हो, चाहे भास्कर हो, इस तरह के जो न्यूज़पेपर को आप रोज उठा के देखेंगे तो रोज का दो पन्ना रंगा हुआ मिलता है ये फ्रंट पेज पे।
हम्म।
जैसे ये एक पेज मेरे सामने है, ये कल का है, ये प्रधानमंत्री जी और ये, तो ये हर रोज आपको ऐसे दो तीन मिलेंगे।
हम्म।
और इसमें भी कैटेगरी है कि जो सरकार के बिना बुराई किए करेगा उसको दिया जाएगा। और एक ऑफ द रिकॉर्ड बात यह है कि एक टीवी वालों की मीटिंग ली गई और उसमें उनको कहा गया कि हम उनको एक मोटी रकम ऑफर करेंगे अगर आप सिर्फ कांग्रेस की खबर ना चलाएं।
अच्छा।
इवन if कि अगर आप सिर्फ BJP की खबर चलाते हैं और हमारे नेताओं को दिखाते हैं तब भी हम आपको आ, उसका पैसा देंगे। ये ऑफ द रिकॉर्ड है।
हम्म।
आ, ये मीटिंग हुई थी जनसंपर्क कार्यालय में, वहां से इस तरह की बातें टीवी चैनल्स को दिया गया, कहा गया था। बाकी न्यूज़पेपर संस्थाओं की जो मीटिंग ली गई उसमें उनको विज्ञापन ऑफर किए गए, टीवी वालों को मॉनेटरी हेल्प की बात की गई, चाहे वो एड के माध्यम से हो चाहे वो बिना उसके हो। लेकिन इस तरह की बातें वो रिपोर्टर्स के सर्किल में बहुत तेजी से फैली हुई हैं। और अगर कोई सरकार के खिलाफ नेगेटिव खबर चलानी भी हो या अगर सीधी बात भी हो या कांग्रेस का एलिगेशन भी हो, अगर उनको चलाना हो तो वो हमेशा कान ऐसे नहीं पकड़ते, वो ऐसे नहीं पकड़ते, फिर ऐसे रिपोर्टर पकड़ते हैं बेचारे कि फलाने ने ट्वीट किया है तो मुझे स्टोरी करनी पड़ेगी, तो फिर उस पर अब करते हैं।
हम्म।
भले ही मतलब रिपोर्टर का जो इंडिविजुअल फाइंडिंग है वो खत्म हो चुकी है, बयान पे जो बोल रहा है उसको खबर वो चला लेते हैं। तो इस तरह की चैलेंजेस काफी है और मीडिया की जो कंट्रोल करने की कोशिश है वो पूरी हद तक है और काफी हद तक वो उसमें सक्सेसफुल भी है। उसका अंदाजा मैं इस बात से बताता हूँ कि कल साठ सत्तर हजार की भीड़ Madhya Pradesh भोपाल में आई प्रधानमंत्री जी के इसमें, और उसमें शुरू के जो दो डी एरिया थे, अब वो जानबूझ के खाली रखे गए कि पूरी तरह से खाली थे, वो खाली थे। और लोगों को भीड़ जो है वो नियोजित थी, लेकिन इस तरह की खबर आपको कहीं दिखेगी नहीं। वरना नॉर्मली ये होता है कि अगर कहीं भी कोई रैली होती है प्रोटे ये इस तरह की, तो उसमें सारे व्यूज़ लिए जाते हैं कि प्रधानमंत्री जी ने ये कहा, उसमें फिर लोकल मीडिया लोगों के लोगों लोकल लोगों से बात करते हैं जो लोग रैली में आए हैं कि भाई आपकी क्या राय है, प्रधानमंत्री जी ने ये कहा, क्या हो रहा है, आपकी क्या, तो ये जो मोदी मोदी जी के अलावा जो लोग जनता आई है उससे बात ही नहीं हो रही है।
जी।
तो जो रिपोर्टर्स चुनाव के वक्त ग्राउंड पे जाते हैं, ग्राउंड रिपोर्ट्स करते हैं, लोगों से बात करते हैं, सभाएँ करते हैं, वो अभी तक देखने को नहीं मिला, जबकि चुनाव में कुल दो महीने बचे हैं।
हम्म। जी जी।
तो हम, मुझे लगता है कि काफी हद तक सक्सेसफुल हुए हैं। और सरकारी मशीनरी, इसमें भी एक और मजेदार पहलू है, सरकारी मशीनरी वो मुख्यमंत्री और उनकी बातों को प्रमोट कर रहा है, सिर्फ सिर्फ जो बाकी BJP की मशीनरी है वो वो मुख्यमंत्री को रखना ही नहीं चाह रहा है, पोस्टर में भी कई जगहों पे वो गायब है।
अच्छा। अच्छा।
तो ये इस तरह की चीजें भी एक द्वंद बना हुआ है पार्टी के अंदर। तो ये मैं बस इतना ही कहूंगा, बॉटम लाइन कहानी का सिर्फ इतना ही है कि Madhya Pradesh का चुनाव, इस बार का जो चुनाव होगा इसमें कोई लिमिट नहीं होगी।
जी जी।
और अब तक का जो चुनाव हम यूपी बिहार के पैटर्न पे देखते थे, चाहे वो पैसे का हो चाहे वो वायलेंस का हो, वो सारे हथकंडे इस बार Madhya Pradesh में देखने को मिलेंगे। और जो अब तक 15-20 साल में वैसे चुनाव ना देखे गए, ना आगे 15-20 साल में चुनाव वैसे देखे जाएंगे, इस बार का चुनाव वैसा होने वाला है।
क्योंकि हमारे देश के नेताओं को बहुत उत्सुकता है जन सेवा की, वो जन सेवा करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, कई बार पार्टी भी तोड़ सकते हैं। खैर, हम अपने पॉडकास्ट के आखिरी चरण में हैं। पॉडकास्ट का आखिरी जो चरण होता है उसमें हम कुछ सजेशन मांगते हैं, रिकमेंडेशन कि आपने हाल फिलहाल में क्या देखा, क्या पढ़ा, वो आप हमारे जो दर्शक हैं, जो भी श्रोता है, उनके लिए आप बताएं। तो काशिफ, आपसे शुरू करते हैं।
देखिए, चूंकि बात Madhya Pradesh की हुई है, चुनाव है तो पॉलिटिक्स है, तो मैं कहूंगा कि दीपक तिवारी एक पत्रकार हैं और लेखक भी हैं, माखनलाल के वीसी भी थे विश्वविद्यालय के। उनकी एक किताब है राजनीति नामा, जो 1956 जब Madhya Pradesh बना से लेकर के 2013 तक विवरण है, तो उसको देखा जा सकता है।
हम्म।
उसमें बड़ी मजेदार तरीके से कहानियां हैं। और जहां तक बात आप फिल्म और वेब सीरीज की कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि मैं दो दिन पहले ही मैंने एक हॉटस्टार पे एक सीरियल आया है, एक वेब सीरीज आई है, इंडियन है, काला,
हम्म।
उसको देखा जा सकता है, इट्स एंटरटेनमेंट। और अच्छी बात यह है कि हम हिंदुस्तान पाकिस्तान के बॉर्डर के कॉन्फ्लिक्ट तो खूब देखते हैं, पढ़ते हैं, सुनते हैं, उस पर फिल्में बनी, लेकिन बांग्लादेश का जो पूरा का पूरा एरिया है वो वो अभी तक एकदम कटा हुआ है। उस तो फ़िल्म इंडो और बांग्लादेश बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट पे वो वेब सीरीज़ बेस्ड है और एक आईबी ऑफिसर की कहानी है तो वो एक एंटरटेनमेंट के लिए देखा जा सकता है, सस्पेंस थ्रिलर और ड्रामा है इसमें।
आनंद आप?
मैं दोबारा से एक बार फिर से राग दरबारी पढ़ने पढ़ना शुरू किया है।
हम्म।
चुनाव का टाइम है, मुझे लगता है अगर कोई दोबारा से पढ़ ले, खासकर पत्रकार, तो उनके पास लिखने के लिए और बोलने के लिए भी मतलब बहुत सारे कंटेंट हो जाएँगे, क्योंकि जिस वक्त वो लिखी गई है और इस वक्त भी आप पढ़ते हैं तो फ़िल्म आपके आँख के सामने ऐसी तैरती रहती है कि अरे ये तो बगल में है, अरे ऐसे तो ये तो ऐसा हो रहा है। तो दोबारा से उसको पढ़िए, मजा आएगा, थोड़ा दिमाग भी हल्का रहेगा।
मेरा रिकमेंडेशन है आ, जो शशि शेखर हैं हिंदुस्तान के हिंदुस्तान हिंदी के संपादक उनकी एक किताब है मिटता भारत बनता इंडिया। आ, इसमें उनके एडिटोरियल का संग्रह जो इंडिया टुडे अमर उजाला में लिखी है। हम मतलब जो हमारे दौर के जर्नलिस्ट हैं वो उस समय क्या चल रहा था क्या लिखा जा रहा था अगर उसको पढ़ना समझना चाहते हैं तो उनके लिए एक अच्छी किताब है एक हिस्ट्री के थोड़ा पीछे जाके कि क्या चल रहा था क्या लिखा जा रहा था। इसके अलावा मैंने एक वेब सीरीज़ देखी है वो आप लोग देखिए शायद पसंद आए। मुझे बहुत मज़ा भी नहीं आया बहुत बुरा भी नहीं लगा बम्बई मेरी जान। तो वो दाऊद पे बनी हुई है और उन उन्होंने ऐसे छोड़ा है पता नहीं बताना चाहिए कि नहीं कि उनकी जो सिस्टर थी वो कैसे फिर अपना शुरू करते हैं। मुझे लगता है पार्ट टू उनके सिस्टर पे ही आएगा। आ, क्योंकि once upon times in Mumbai जो अजय देवगन और उनकी वाली थी वो भी लगभग वही कहानी थी। इसमें थोड़ा डिटेल में गए हैं क्योंकि उसमें भी दाऊद की ही बनने की कहानी थी इसमें भी दाऊद के बनने की कहानी है। आप दोनों का बेहद शुक्रिया और आपको ये पॉडकास्ट कैसा लगा हमें ज़रूर लिखकर बताइए। साथ ही एक बात ध्यान रखिए कि newslaundry किसी से विज्ञापन नहीं लेता, ना ही कॉरपोरेट से और ना ही सरकार से। हम आपके सहयोग से काम करते हैं तो newslaundry को सहयोग बनाए रखें ताकि मीडिया आज़ाद रहे और वो खबरें, वो रिपोर्टर्स और वो रिपोर्ट आप तक आए जिन्हें जानबूझकर या अनजाने में दबाया जा रहा है। धन्यवाद।
Journalism at Newslaundry is powered by the public because when the public pays, the public is served. Visit newslaundry.com slash subscription and pick a payment plan of your choice. Pay to keep news free and independent. Your future, and indeed the future of democracy, depends on it.